हेलो प्रेंब्स वेलकम टू मैं चानल आज की वीडियो थोड़ी अलग होने वाली है क्योंकि आज मैं आप लोगों को एक जगर ले जाऊंगी एक्चुली बहुत दिन से मैं सोच रहती कि मुझे रजाई बनवानी है तो कॉटन की रजाई तो नॉर्मल जो हम लोग सभी कोई देखते हैं कि बनाते हैं लेकिन आज यह थोड़ी से अलग होने वाली है क्योंकि मैं यहां पर आपका रेमॉंट हों का जैसे क्विल्ट मिलता है उस तरह का मैं एक आपका कॉमपोर्टर या फिर क्विल्ट जो भी बोल दे वह बनाने के लिए जाड़ी हूं क्योंकि हमारे जो चाचा है वो इसके पहले भी हमारे घर के लिए बहुत सारे चीज़े बनाए हैं तो उन्होंने कहा है कि मुझे इस तरह का बना देंगे क्योंकि वो मुझे बहुत बड़ा भी नहीं और बहुत छोटा भी नहीं मीडियम साइट चाहिए इसलिए मुझे यह बनवाना कि वो कैसा बना और साथ में वहाँ देखते भी रहिएगा कि कैसे बन रहा है जब उन्होंने कहा है कि उस तरह से बना देंगे तो जरूरी बनाएंगे तो चलिए पहले देख लेते हैं कि नॉर्मल जो रजाई होती है उसके साथ रेमान हों का जैसा क्विल्ट वो हमें कैसे बना के देते हैं देखे यह रेमान का कॉमफोटर है और इसका एक तरफ इस तरह का प्रींट है और एक तरफ इस तरह का एक कलर में प्लेन है और इसका जो रूई है आप देखे देख के समझ सकते हैं अंदर में आपका सिंथिटिक वाला इसका रूई दिया हुआ है जो हम यहां पे तो synthetic वाला वैसा ही रूही मिलेगा तो उसी से मैं बनाऊंगी यह देखिए यह रेमांट होंग का है तो यह बहुत ही light weight है और यह आपका double bed size का है तो इसलिए मुझे तो मीडियम बनाना है तो चल यह देखते हैं यह देखिए यह सिंथेटिक रूही को वह धून रहे हैं और दूसरी तरफ कॉटन रूही भी धून रहे क्योंकि मुझे दो बनाना है एक सिंथेटिक रूही से आपका light weight वाला होगा और कॉटन रूही से नॉर्मल जो हम लोग बनात है जो मोटा वाला रजाही जिसको हम लोग बोलते हैं वहसा हूसा है हाथ है करें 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 में है झाल झाल यह रेखिए यह तो सिलाई करें लेकिन मैंने उनसे कई बार कहा कि यह मुझे लग रहा है कि थोड़ा मोटा बन रहे हैं तो आप थोड़ा इसको हलका करें लेकिन उन्हें कहा कि नहीं जब यह सिलाई हो जाएगा तो एकदम पूरा बैट जाएगा तो यह देखिए दोनों एक तरफ कॉटन वाला रूई का और एक तरफ आपका सिंथिटिक रूई का दोनों ही बन रहा है अब देखते हैं अंतिम फिनिसिंग होने के बाद यह क्या हो बनाते हैं तो लीजिए देखें मेरे को क्या बना के यह दे दिए यह दाल बनाने के लिए चना दाल को रात में भिंगो के रखे थे अब इसको मैं कुकर में थोड़ा सा नमक देके पहले थोड़ा बॉइल कर लूँगी अब एक कड़ाए में टू टेविल स्पून तेल गर लगीगी और मेथी थोड़ा सा लाल हो जायेगा ज्यादा तब इस सारे मेथी को मैं उठा लूँगी अब देखें इसका color आहिसा जेंज हो गया है अब इस मेति को मैं gas को बन करके ये सारे मेति को मैं तेल से उठा लोगी सारे मेती को उठा लेने के बाद इसमें मैं दो तेश पत्ता और सुखी मीर्च दूगी इसके बार मैं यहाँ पे लौकी के छोटे-छोटे टुक्रे करके रखी हूँ उसको दे दूँगी तेल में अब इसमें वान टीस्पून नमक का यूज कर दी हूँ क्योंकि मैंने दाल में भी थोड़ा सा नमक देखी ही उसको बॉयल की थी हाप टीस्पून हल्दी और एक टीस्पून घीसा हुआ आपका अद्रक यह मैं पेस्ट नहीं बनाई हूँ इसको थोड़ा घीस ली हूँ और इसको देके थोड़ा सा अच्छी तरह से इसको पहले फ्राइ कर ले फिर उसमें मैं यह बॉयल की अवा जो डाल था उसको मैं दे दूंगी तीखा आप अपने स्वाध अनुसार यूज करें अब डाल को थोड़ा धिमी आच में पकाएंगे जब तक आपका लौक की पून घी देके मैं गैस को बन कर दूंगी और यह देखिए मेथी की घुजबू वाला चना से बना यह लौकी का दाल बनके तियार है गरम गरम चावल के साथ आप इसे परोसे और देखिए यह खाने में कितना स्वाधिस्ट बनते हैं तो फ्रेंड्स सिंपल तरीके से डाल की रेसीपी तो मैं आप लोगों को शेयर की कि वो कैसा लगा यह बात तो आप हमें जगर बताएंगे लेकिन एक चीज मुझे बहुत मेरा आख के मन पुरा खड़ाब हो गया क्योंकि मैं जैसा सोच के गई थी और उन्होंने जैसा कहा सिंथेटिक रुई से बना दिये या फिर को सब्सक्राइक पर सुझतना जाता है सिंथेटिक ini मिलती है कि जो चीज ब्रैंडड़ बिलती है यह भी जासा मैंनूं सब्सक्राइब जह सोचयां डेह बात उन्हें पहले ही कहतीनी चाहिए थी कि हम लोग बनाएंगे लेकिन ऐसा नहीं बना पाएंगे अगर वो मुझसे ऐसा कह देते तो फिर मैं नॉर्मल बाना जैसे रजाई बनाई हूं ऐसे ही बनाती पतब इसमें मुझे खर्चा भी हुआ लेकिन जैसा चाहा वैसा नहीं तो मेरी आप लोगों से भी सला है कि या फिर मैं तो कहूँ कि मेरी सीख से आप भी एक सीख ले सकते हैं कि अगर कुछ भी आपको इस तरह से बाहर ब्रैंडिट पसंद हो और अगर आप चाहें कि वो बनाना है तो फिर लोकल में जाके वो बनानी की कोशिस ना करें क्योंकि कि वो बोल तो देते हैं कि हम ऐसा बना देंगे लेकिन आइसा होता नहीं है तो इस बात पर मेरे हस्बेद मेरी बेटी ने दोनों ही बहुत ही तो उन्होंने हसते वे कहा कि इसी लिए तो इनका तो जुप फ्याक्क्री है वो बंध हो जाएगा तो मुझे मैं गूसा थी तो उन्होंने मुझे सांत करने की बिए ऐसा कहा तो यह बात भी सही है तो मेरी ही कलती है कि उन्होंने कहा मैंने उनका बात पर विस्वास किया तो आप लोगों को यह वीडियो कैसा लगा यह बात आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताए और इससे मुझे जो सीख मिली यह आप भी आपको भी अगल लगता है कि यह सगलती आप से ना हो या फिर आपके दोस्तों से तो इसे लाइक और शियाज जरूर करें सब्सकाइब करने पर मेडिया अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास आजाएगी अगली वीडियो में फिर से आप लोगों से मुलाकात होगी तब तक के लिए अलपिता